गुस्सा बहुत आना यदि रोगी को गुस्सा बहुत आए शरीर में बहुत गर्मी हो जाए और बात-बात में बढ़दाश्ट से बाहर हो पसीना बहुत आए सांस पूले हिर्दे की धड़कन बढ़े घबराट हो तो दस-दस ग्राम प्रवाल पिष्टी, मुर्ता शुक्ती पिष्टी अकीक पिष्टी ताप्यादी लौ और गिलोय सत्व मिला कर रखे इसका एक बढ़ा चम्मच पाउडर प्रति दिन तीन बार आमले के मुरब्वे या गुलगंध में मिला कर खाए चंदन वीटा और आमला शर्बत के दोदो चम्मच पिए 20 ग्राम गोंध कतीरा 250 एमल पानी में रात को पानी में भिगो कर रखे सुबह इसमें मिश्री मिला कर सेवन करने से शरीर और दिमाग की गर्मी निकलती है 10 ग्राम गुलगंध में आधी मातरा में कुटी हुई स्वाफ मिला कर खाने और दिन में तीन बार इस पर आमला शर्बत पीने से मानसिक और शारेरिक शान्ती मिलती है ब्रामी, शंगपुषपी, आमला, गिलोए और जटा मासी पांचो पाउडर 50-50 ग्राम की बराबर मातरा में मिला कर रखे इसमें से एक बड़ा चम्मच मातरा लेकर सुबह खाली पेट, दोपहर और रात को खाने से 10 मिनट पहले आधा कब पानी में एक एक बड़ा चम्मच, अश्वगंधारिष्ट और सारस्वतारिष्ट मिला कर इस से ले मस्तिश्क को पूर्ण रूप से शक्तिशाली, रोग रहीत बनाने और सुरक्षा देने के लिए यह मिश्रन उत्तम रामबान टॉनिक है इस मिश्रन से घर पर गुटिका भी बना सकते हैं पांच ग्राम कीकल या बबूल का गोंथ पूट कर चोथाई कब पानी में घुलने तक पकाएं ठंडा होने पर पाउडर में थोड़ा थोड़ा डाल कर मिलाएं और मटर के दानी जितनी गोलियां बना कर छाया में सुखाएं इसे दोडो गोली के रूप में सेमन करें आवला और उन्नाप का शर्बत पीना शरी और दिमाग को ठंडा रखता है पागलपन या उन्माद यदि रोगी बिना बात बहुत बोले अपने आप में बढ़ बढ़ाए मारपीट करें दिमाग पर जुनून हावी हो जाए चित विभ्रम आदी हो जाए तो ये उन्माद की निशानी है आयुरवेदिक चिकित्सा एक एक गोली सर्प गंधावटी और दिमाग दोश हरी को दिन में तीन बार आधा कप पानी में एक एक बड़ा चमच ब्रामी, अश्वगंधारिष्ट और सारस्बतारिष्ट मिलाकर इस से ले रात को सोते समय चरक कंपनी की ट्रैंक्विलिनिल फोर्ट के दो गोली पानी से ले सिर्पर हमदर्द का रोगन गुल मले लंबे समय तक लेते हैने से धीरे धीरे रोग ठीक हो जाता है सांकल में बंधेवे रोगी भी ठीक हो जाते है नीन कमाए, बिजैनी बहुत बोले, स्वयम पर निरंतरना रहे, आधी समस्या को ठीक करने का सुरक्षित और उत्तम योग है आलस्य और नीन बहुत आना महाशंख वटी की दो दो गोली दिन में तीन बार गरम पानी से या अजवायन के अर्ख से सेवन करना व्यर्थ की नीन और आलस्य को दूर करता है वासाव बले है का एक बड़ा चमच दिन में तीन बार सेवन करना अधिक नीन आने की समस्या ठीक करता है हिंग वाश्टक चूरण और लवन भासकर चूरण को बराबर मातरा में मिला कर रखे जोथाई छोटा चमच चूरण दिन में तीन चार बार चूसने से बहुत जमभाई आना और सुस्ती आने की समस्या दूर करता है